नमस्कार आप देख रहे हैं नीजवल इंडिया आपके साथ में हूँ काजो नरायन शुरात करेंगे खबरों की अक्सर जेल के खाने को बहुत ही घटिया माना जाता है यहां तक कि जब घर में खाना बढ़िया ना बढ़े तो लोग कहते हैं कि इसमें अच्छा खाना तो जे करने के बाद FSAI का 5 स्टार प्रमान पत्र मिला इस तरह फरुखाबाद के फतेगर जेल यूपलबदी हासिल करने वाली यूपी की पहली जेल बन गई है दरसल फरुखाबाद की जिला कारगार की रसोई को आधुनिक कर दिया गया है जेल के अंदर इस नए किच्छन में ख पत्र पदान किया जिसमें 5 स्टार रेटिंग है जिसमें हमारी 5 स्टार रेटिंग आई है और यह इट राइट केमपस के रूम में इसको प्रमारित किया गया है पते बुर्जले की प्रास्मिक विद्दाले का मामला सामने आया है जोहां क्लास से निकलकर पानी पीने जा रहे है चात्र को एक शिक्षक ने बेरहमी से पीट दिया जिस्टे शात्र के सिर और हाथ में कंभी चोटे आए गंबीर हालत में परिजन बच्चे को लेकर अस्पताल पहुंचे इलाज की बात परिजनों ने डियम को दिये शिकायती पत्र में शिक्षक पर बेरहमी से पिटाय करने कारूप लगाया वहीं समामने में विएसे निज प्रकन बताया है वो प्रकन की जांच कराता हूं और इसी कबर पर ज़्यादा अपडेट के लिए मेरे सही होगी बबलु सिंग मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है बबलु क्या कुछ जानकारी मिल रही है इस ख़बर को लेकर क्या आप देट आया है क्या कारवाई सक्षक पर अब तक की गई है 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 सर्च बढक करो यहां पर जिकारश मोज करने आज अर growl जिशसाथ है यहां पर जाते प्रजण। जिसके गवाद बच्चे को लेकर परिजन जिला चिक सालय आते हैं यहां पर अजिकारियों पे गुहान लगाते हैं आखिर बच्चे के गल्टी क्या थी जो उसे इतनी बेरेमी से पीटा गया है ऐसा क्या किया था उसने पानी पीने के अलाबाद बच्चे के गल्टी की हुआ पानी पीने के लिए उसे बहार निकला और बच्चे को बहार दें लिया और उसके साथ मार पे पुरू कर दें चले ठीक है शुक्रिया तो माम जानकारी पहुंचाने के लिए आप इस ख़बर पर नजब नाके रखेगा ब्रिक लगातार आपसे लेते रहेंगे पिलिभीत में ट्राफिक पुलिस पूरे अक्शन मोड में है स्पी दिनेश कुमार प्रभू और ट्राफिक पुलिस प्रभारी निर्देश चौहान के निर्देशन में ट्राफिक पुलिस ने सग्नवाहान चेकिंग अभ्यान चलाए जिसमें तो पईयावाहान तिनवाहान चापईयावाहन को चेक किया गया है जिसमें शेर के प्रमशराओ पर बिना ड्राइबिंग लाइसेंस 13 नंबर पार्केट जोन में कड़े 5 बिना हलमेट 19 सवारी 3 बिना स पीट बेल्ट वाले और चार लोगों का बीमना होने की चलते चालान किया गया है फरुखबाद जिले के कायम गंच में टेक्स अधिकारियों किताबरत और चापी मारी से हरकम बज़ किया जियस्टी टीम भी फरुखबाद में बड़े वेपारियों पर सिकंजा कसने में जोटी है बीते तीन दिनों में जियस्टी टीम ने कायम गंच के एक आरुबारियों पर सिकंजा कस रखाया पुलिस लगातार अभियान चलाकर पशु तसकरों को जेल के सिलाखों के पीछे भीज रही है लेकिन ये पशु तसकर कहीं न कहीं पुलिस के लिए लगातार सिर्दर्द बने हुए हैं कई वारे इन लोगों ने आम लोगों से लेकर पुलिस तक के ओपर पत्राव और जानलेवा हमला किया है बावजूद इसके पुलिस के कोई ठोस रणीती नहोने के कारणी ये तस्कर पुलिस पर भारी पर जाते हैं पुलिस को सूचना मिली थी कि कुछ पशु तसकर गाओं में आकर पशुओं को उठाने वाले हैं सूचना पर पियारवी की गारी पशु तसकर का पीछा करने लगी इसे बीच पशु तसकर ने पियारवी की गारी को निशाना बनाते हुए पत्राव कर दिया हुए। गुचना प्राप्त हुए कि कि कुछ पसु तश्कर सहर में प्रवेश किया हैं, जो कि पसु पश्रूं को उठाने की फिराक में हैं इस उचना पे थाना शापूर, सीव कैंट और अन्य आधिकारी और थाना प्रवारी उनकी गहरा बंदी में लगए और चौरी-चौरा सर्किल से भी दो-तीन थाना प्रवारी नाके बंदी में लगए उसी समय पीछा करते समय एक प्यार प्राओ किया गया जिसे उसका एक शीषा स्क्राइब हो गया है और इसी कबर पर जादा अप्डेट के लिए मेरे से योगी धानीश मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं धानेश आखिर गुरकपुर में पश्चू तस्क्रों के बंद हैं लेकिन इन पर कोई कारवा पुलिस की गाड़ी पर पत्राव किया गया है पश्चू तसक्रों के होंसने यहां पर लगातार बुलंद होते वे नजर आ रहे हैं जब भी पुलिस मौके पर जाती है पश्चू तसक्रों को पकड़ने की कुशिश करती है तो उन पर पत्राव किया जाता है हाल ही में पश पशुत अशकर हैं वो भागने में काम्याब रही हैं तो गुरकपुर का एक पुरा मामला है जहां पर गौत अशकरों से आम जनता परिशान है इसी कबर पर जादा अब्लेट के लिए मिरसयोगी धानिश मेरे साथ फोन लाइन पर जोड़ गए है धानिश पशुत अशकर लगाम नहीं लगा पा रही है मैं आपको बता लूँ कि प्रमिवार की बहुत की बात से अपने अपने शित्र के लोगों से वैशक कहे दें सभी थाएदार से थाएदार और सीयों मौजूद थे पुलिस लाइन में मीटिंग कर रहे थे उसी दुरान तो सुलना में भी पर परदा प्रमिवार को गार रहे हैं उसकी फूटा में प्रमिवार के लिए लगा प्रमिवार कर लूँ पर फ़ूर टुरा जोगत हो नहीं पर बोएदार से किसी पर शुनतल कर के गरफ्तार हो पाई है धानेश परिवहन मंत्री देश्रंकर सिंग को ग्यापन सॉप्राइब नियुक्त परिवहन मंत्री देश्रंकर सिंग को ग्यापन सॉपा साथी नेताओं ने रोडवेज पर यात्रियों सही तन्य लोगों को होने वाली समस्याओं से भी अगद कराया मीडिया से बाचित के दुरान वीजुपी नेता ने बताया कि शागश नगर पर रोडवेज बोस्टेंड के हालत बस से बत्तर है बवन जोजर र रोडवेज जो जीर सी रहस्था में है उसको बहतर बनाने के लिए दूसरा उसमें शागन से जॉंबूर के लिए बस से बहाने के लिए शागन से नगरी छेत्रों में आसपास एरियर में बस की सुद्धक ले मैंने मांग पतो दी है और बहुत अच्छी बात है देगी ग्य हर दोई में आवेद तमंचो के साथ वीडियो और फोटो सोचल मीडिया पर बारल करने के दो मामलिया लग-लग ठाना शेत्रों से सामने आए मजीला थाना इलाके में क्यूवक ने तमंचो साफ करते वे वीडियो वाटसेप स्टेटस पर लगाया है जबकि अरवल थाना इलाके में दो इवको के द्वारा तमंचो के साथ फोटो फेस्बुक पर अप्लोड की गई है इस मामली में अपरप्रस दिक्षा का कहना है कि मिलने उसके गाउं पहुंचे प्रेमी की जम कर देगई प्रेमी पर जुटे चप्पल चलने का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है दरसल एक युवाग चोरी चिप अपनी प्रेमिका समयलने अक्सर इसके गाउं पहुंच जाता था गाउंवाले पिछले कई महें न उसे इसको देख रहे थे और आखिरकार उसके पिटाई कर दी अप और पुलिस देख शक्री बताए कि मामने में दो युवकों को गिरफतार कर उनके विरुद कारवाई की जा रही है थाना को तौली द्याद का मामना है एक बेक्ट है बिरु तिवरी जो निवासी बिलाहा थाना को तौली द्याद है इन्होंटे प्राथरफद दिया है कि वहां भीठा महा सिंगाओं में गये थे वहां पर दो बेक्ति रोहित और सुधीर ने उनके साथ गाली के लाउज की उनके साथ मार बिट की इससे सुचरा इमन पुलिस को दिये पुलिस ने दोनों बेक्तियों को गिरफतार किया है और जात चलने है जो भी साथ चाहें उसका अधार पार्वाई करेंगे गणेज जी की मूर्ति स्थाप्त करने वाली मुस्लिम महिरा रूभी आसिफ खान ने बड़ा बयान दिया उन्होंने मीडिया से बाचित में कहा कि हिंदु देवी देवताओं पट्पिण करने वाले साहरंपुर के मौलाना जिहादी और उग्रबादी हैं पूजा आस्था को लेकर विवादित बयान देने वाली मौलवे सच्चे मुसल्मान नहीं हो सकते हैं देश का बटवारा करना चाहते हैं हिंदु मुसलिम सभी भाईयों को मिल जूल कर रहना चाहिए मेरे द्वारा की जारही पूजा याश्मा को लेकर पहले भी मेरे खिलाफ फत्वे जारी हो चुके हैं भारती जंतापाटी के महिला मोचा के मंडल उबाधिया इस्टूपी आसफ खान ने हिंदु देवी देपताओं के पूजा याश्मा करने बाद विवाधित बयान देने वाले सालनपूर के मुफ्ती अर्श्वत फारुपी को आड़े हातों लेते वे कहा कि ये लोग देश को माटना चाहते हैं चंदौली के सिकल दिया तैसिल के विश्वपुरा बंश्वपुर गाओं की महिलाए दरजनों की संख्या में ग्राम परधान वीज़े कुमार की नदित में तैसिल परिसर प्रदशन करते वे कोटिदार के खलाफ कारवाई के लिए उब जरादिकारी को पत्त्र सौंपा है मैलाओ का आरोप है कि बासिप्र ग्राम सभा कोटिदार ग्रामिलों से अंग उठा लगवाने के लिए कई दिनों तक परिशान करता है मैलाओ को अंग उठा लगवाने के लिए बार बार आना पड़ता है जब राशन लेने के लिए तब उन्हें मना कर दिया जाता है बाद युफ्ती तिन्धुरी रसुत गाउं के रहने वाले मौके पर पहुंचे बुलिस ने दोनों को शवों को कफजी में लिया है गाजबाद के थाना ट्रॉनिका सिटी शेतर में कैशर से एक लाख चवण हजार लूटने वाले दो बिदमाशों को लूनी बॉर्डर पुलिस और एस पे ग्रामेंट टीम ने पुलिस मुर्पिट के दुरान विरफ्तार कर लिया है सितप्पर के हर गाउं विदान सबासे बीज़पी के विधायक सुरेश राही डियम दफ्तर पहुंशे धरने पर बैट गया पुलिस और दिकारियों ने उनको फसानी के साज़िश की है जिसको लेका देम दफ्तर के बाहर धरने पर बैट गए है बुलंशरे के जरादिकारी चंद्रप्रकाश्य सिंग और सस्पेश लोकुमार सिंग ने संपूर्ण समधान दिवस के अफसर पर तैसिल दिबाई में जन समस्याइं सुनी हैं फर्यादियों की समस्याओं को मौके पर निप्तारा है कुछ शिकायते रह गई हैं जिसको लेकर निर्देश दिये हैं कि जल से जल इनकी फर्यादियों की समस्याओं सुलशनी शाहिए बुलंशर के विकास कन गुलावटी श्रेत्र अंतरगत ग्राम कूटा में दिव्यान जनों के लिए निमानधी ने विशेश समकेतिक माध्यमिक विद्याले और होस्पर की निमानकारे की सितिका जाजा लेने के रिए देश से जलादिकारी चंतुपरकाश्र सिंग ने सलिय ने रिक्षण किया वहीं मौके पर निर्मानकारे करा रही समध्यकारे दाई संस्था का कोई विद्यू पसित नहीं मिला मौके पर सिर्फ कुछ मज़ब कान कर रहे थे इसके साथी निमानकारे में भी समागरी मानकों के इंसार इस्तिमाल में नहीं लाए जाने पर जलादिकारी ने कड़ी नाराज के जटाई है मौनिकी रिती के केलाश केट शेत नतरगा डेट दरजन से अधिक घरों के चत पर बिशली के हाइटेंशन लाइन लटक रही है अंटेंशन लाइन के लप पेट में आकर एक 11 साल की बच्चों के मौत हो चुकी है हाइटेंशन लाइन को स्थ करने के लिए लगातार मांग की जा रही है कि यहां पर जो यह हाई टेंशन प्लाइन है मैंने इसके अगेंस में एक आटिया लगाई थी क्योंकि इसमें दो हजार उन्नीस में ग्यारा साल के बच्चे की डैथ हो गई थी तो उनको सुनने माया थे कि कोई अगरा कुछ नहीं था उन्होंने दिया नाइये तार हटवाई उन्होंने दुर्गषटने के बाद भी तो अभी मैंने अभी 15 दिन पहले एक मेहने पहले मैंने एक RTA लगाई थी जिसमें उनसे जवाब मांगा था कि जो compensation दिया है बच्चे को दिया है या नहीं दिया है अगर दिया है तो कितना दिया है कि हमारा भी एलेक्टिकल जो ओफिसर आएगा और उसके बाद इसका सर्वे करने के बाद वो करेंगे और हमने आटिया लगाई थी कि इसमें पैसा जो है रिलीज हुआ था विधायक निदी से चौरासी हजार रुपे जो रिलीज हुए थे बकाईदा विधूत विभाग ने इसका एक एस्टिमिट बना के त्यार किया था त्यार के मारे हम इतनी हाई पावर की तार हो कुछ कर नी सकते हम आपने चछत में हाल तो बच्चों को गूमने नहीं देते ताब से मनलब बहुत परिशानी है हमको इसी कबर पर जादा बेर के रिए मेरे सयोगे संजे शर्मा मेरे साथ फोन लाइन पज़ुड़ गए हैं संजे क्या कुछ जानकारी मिल रही इतनी परिशानिया लोगों को रही है हाई टेंशन लाइन लोगों की छतों को छूती हुए जा रही है उसके बावजूर भी कोई कारवाई नहीं की जा रही है ईहां यहां यह समस्य बहुत जाड़े कब में चमस्या और में लेगे जो वहां के बाव में हों में बताएं कि जो दो पैंट 1 मना मत फोलाइक अच्ट जा रुमें की जो रसाती है उसमें तो आप इसकान स्वाद्रे क्यों नहीं पढ़ा रहे हैं इस दब पातों को लेगे कि अधिसादी अभी अन्ता को पून किया तो उन्होंने का हमारी संग्यान में इस तरह की जो लापरवाई विवाग की है वो एक मत्तलर देश में विचाड़े वक्तपच्चे की जान भी से है उसके बावजूद भी कोई समधान नहीं नहीं पार रहे चलिए चालिए शुक्रिया अतमाम जानकारी पहुंचाने के लिए जेराम आश्रूम होते वे त्रिवेडी घार जाने वाली संक्री रोड पर लगाता नो पार्किंग में वहान खड़े की जा रहे हैं सबसे जादा वहान आस्था पत के उपर बने होट और संचाला के द्वारा परट्रों के खड़े कराये जा रहे हैं जाने वाले पैदर शुधारों को भी परिशानियों के सामना करना पड़ रहा है नो पार्किंग में वहान खड़े होने की वज़े से जाम लग रहा है कई बार स्थानिये लोग पुलिस को इस सम्मद में मौके क्रूप से जान कर दे चुके हैं और इसे के साथ फिराल खबरों में इतना ही आप बनी रही है निउस फॉल इंटिया के साथ